हेलो दोस्तों, मैं विकास एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Examwarrior पर। लड़ेंगे साथ में और जीतेंगे साथ में। दोस्तों, UPSC 2022 pre का रिज़ल्ट आ चुका है। ये अभी अभी रिज़ल्ट आया है 22 जून 2022 को, और जो कि परीक्षा जो हुई थी 5 तारीख को हुई थी, तो 16 दिन में रिज़ल्ट दे दिया। बहुत जल्दी, फर्स्ट ये पहले एक महीने में आता था, अब 16 दिन में ही रिज़ल्ट देने लग गए। ठीक है, तो ये जो लिस्ट है वो मेंस के लिए जो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं उनकी लिस्ट आ गई है। ठीक है, तो ये देख सकते हो आप यहाँ पर, ये देखिए ये है रोल नंबर, रोल नंबर की लिस्ट। ठीक है, 28 पेजों की ये पीडीएफ है। तो आप में से अगर किसी ने दिया है और आपके जानने वाले या फिर आपके दोस्त हैं या फिर आपके परिवार में से किसी ने दिया है, तो सभी को जिसका भी इसमें नंबर आया है बहुत बहुत शुभकामनाएं आगे की मेंस के लिए। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस Examwarrior परिवार की तरफ से, एंड ऑल द बेस्ट आने जो मेंस के लिए है उसके लिए ऑल द बेस्ट। तो यहाँ पर देख लेते हैं कितने, इसमें दिखाया तो नहीं गया है कितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ये है लिस्ट रोल नंबर की दी हुई है। अभी थोड़े एक या कल या परसों तक नंबर जो नेम है उनकी भी लिस्ट आ जाएगी नेम वाइज। ठीक है, तो एक बार फिर Examwarrior की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और अभी इतनी जल्दी रिजल्ट दे दिया है तो मेंस के लिए आप क्वालिफाइड हैं, आप आंसर राइटिंग में लग जाइए, आप प्रिपरेशन में अपना ऑप्शनल बढ़िया से तैयार रखिए और जीएस एसए में ज़्यादा फोकस कीजिए। ठीक है, और कोई अपडेट होगी मैं आपको ज़रूर ला के दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये डिटेल एप्लीकेशन डी एफ दस, ठीक है, in accordance with the rules of examination all these candidate have to apply again. इन्हें दोबारा से अप्लाई करना होगा डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए, जो कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, दोबारा से दोबारा से ऑनलाइन भरा जाएगा। ठीक है, D F detail application form भरा जाता है। ठीक, और यही था आपका आज का अपडेट। तो एक बार फिर से कॉन्ग्रेचुलेशन। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।